जीवित प्राणियों की दुनिया में सभी जानवर दूसरे जानवरों पर या पोधों पर निर्फर करते हैं खाने के लिए सभी अपने खाने के लिए दूसरे अनिमल्स या फिर प्लांट्स पर डिपेंड करते हैं And in turn, और इसके बदले में, become food for other animals. वो खुद भी दूसरे animals के लिए food बन जाते हैं, खाना बन जाते हैं. This chain of eating and being eaten. Chain मतलब शिंकला, ये chain, कौन सी शिंकला? खाने की और खाये जाने की. पहले वो खुद खाते हैं, उसके बाद वो स्यम भी खाये जाते हैं. Is called a food chain. इसको food chain कहते हैं. एक बार फिर से इसको पढ़ते हैं. इस दुनिया में सभी animals अपने खाने के लिए दूसरे animals या plants पर depend करते हैं. एंड इंटन और इसके बदले में वो दूसरे animals का खुद भी खाना बन जाते हैं. इस chain of eating and being eaten ये chain जो होती है, पहले खुद खाना और फिर खाया जाना इसको food chain कहते हैं. All animals depend on plants for food directly or indirectly. सभी animals अपने खाने के लिए plants पर depend करते हैं. सीधे रूप से या फिर दूसरे रूप से indirectly. Thus, a plant is always at the beginning of a food chain. इस परकार एक प्लांट जो होता है, वो food chain के बिलकुल beginning में, starting में, शुरुवात में होता है. Let's see the picture. This is grass. ये खेट में घास उगी हुई है. घास को कोन खाता है? ग्रासोफर. जो ये हरी घास का तिड़ा होता है, जिसको grass उफर कहते हैं, ये इस घास को खाता है. फिर इस grass उफर को कौन खा लेता है? फ्रॉग. फ्रॉग ने इसको खा लिया. पहले इसने इसको खाया, फिर ये खुद भी फ्रॉग के द्वारा खा लिया गया. उसके बाद फ्रॉग किसका फूड बन जाता है? स्नेक का. स्नेक ने फ्रॉग को खा लिया. उसके बाद स्नेक किसका फूड बन गया? इगल का. चील का. तो पहले खुद खाना, और फिर किसी दूसरे के द्वारा खुद को खाया जाना. इसने भी पहले इसको खाया फिर ये खुद इसके द्वारा खा लिया गया इस पूरी चेन को food chain कहते हैं इस पूरी चेन को food chain कहते हैं यही बात इसमें आगे लिखी हुई है For example, a grass offer eats grass एक grass offer जो है वो घास को खाता है A frog eats grass offer Frog जो है वो जो है वो grass offer को खाजाता है A snake eats frog Snake जो है वो frog को खाजाता है A snake can be eaten by an eagle जो snake है वो एगल के द्वारा खा लिया जाता है So dear students, this is called food chain Thank you Stay home, stay safe